अस्सलाम वालेकुम जाकिर भाई। जी मैं अभिषेक वर्मा, मेरी एज उन्नीस साल, एमपी से आया हूँ। मुझे मुस्लिम होना है और एक हिंदी के लिए कुरान पाक चाहिए और घर से थोड़ा सा प्रॉब्लम है मुझे, इसलिए निकाल दिया गया घर से। फ़िलहाल मैं अभी यहीं हूँ, मैं अपने फ्रेंड के साथ, आ, मोहम्मद रफ़ी खान है भाई का, उन्हीं के साथ में हूँ। तो मुझे मुस्लिम होना है।
भाई साहब ने कहा कि उसे मुसलमान बनना है और वो चाहता है कि कुरान का तर्जुमा मिले। इंशाअल्लाह मेरे जवाब के बाद आप यहाँ आ सकते हैं तर्जुमा लेने के लिए। और उनने कहा कि वो मुस्लिम बनना चाहते हैं, घर में प्रॉब्लम है, अभी दोस्त के साथ रह रहे। भाई साहब मैं पूछना चाहता हूँ कि आप मानते हैं कि खुदा एक है?
जी।
आप मानते हैं खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं?
जी।
आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है?
जी।
आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है?
जी।
आपको इस्लाम कबूल करने पे कोई भी मजबूर कर रहा है? कोई भी ज़बरदस्ती कर रहा है?
जी बिल्कुल नहीं।
कोई भी माली दबाव?
जी बिल्कुल नहीं।
कोई भी प्रेशर?
जी बिल्कुल नहीं।
कोई आपको धमकी दे रहा है?
जी बिल्कुल नहीं।
आप अपने दिल से करना चाहते? अपने दिमाग से?
जी तहे दिल। जी।
क्योंकि ज़बरदस्ती किसी को मुसलमान बनाना हमारे इस्लाम में हराम है, इस्लाम में भी हराम है, इस देश में भी हराम है। किसी को ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल कराना इस्लाम में भी हराम है, इस देश में भी हराम है। तो आप अपने दिल से कबूल करना चाहते?
जी।
तो मैं इंशाअल्लाह अरबी में कहूँगा और आप उसको दोहरा सकते। अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दहु व रसूलहु।
मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर है।
मैं गवाही देता हूँ कि कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर हैं।
माशाअल्लाह आप मुस्लिम बन चुके हैं।
क्या मैं आपसे मिल सकता हूँ स्टेज पर आ?
मैं ज़रूर आप इधर आ सकते हैं और इंशाअल्लाह मेरे से कुरान मजीद का तर्जुमा आप आ सकते हैं।
और नाम भी बता दीजिए मुझे तो वैसा मैं अपना अभिषेक वर्मा।
आपका नाम क्या था आपने कहा? अभिषेक वर्मा। अभिषेक जो अच्छा नाम मेरे जहन में, आप अपने आप को अब्दुल्ला कह सकते हैं।
अब्दुल्ला।
अब्दुल्ला मतलब अल्लाह का बंदा, अल्लाह का अब्द। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको जन्नत नसीब फरमाए, इस दुनिया में और आखिरत में भी बेहतरीन ज़िंदगी दे। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी मुश्किलात को आसान करे। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके फैमिली मेम्बर्स, आपके ख़ानदान वालों को भी हिदायत दे। मेरी इल्तिजा है आपसे कि अपने ख़ानदान वालों से और मोहब्बत कीजिए। जो मुस्लिम बनने के पहले मोहब्बत करते थे उससे ज़्यादा मोहब्बत कीजिए, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि माँ के पैर के नीचे जन्नत है, आपकी, उनकी नहीं।
आप अपनी वालदा की इज़्ज़त कीजिए, उनका कहना मानिए। अगर वो कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ कुछ कहते उस वक्त सिर्फ उनकी बात मत मानिए। उसके अलावा जो कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ वो नहीं कहते, लेकिन आपको मिसाल के तौर पे पसंद नहीं था नीला कलर पहनना, अभी नीला कलर पहनना इस्लाम हराम ने, वो अगर कहती है आपकी वालदा तो पहनिए। उनको मालूम पड़ना चाहिए कि मेरा बेटा मुस्लिम बनने के बाद मुझसे और मोहब्बत कर रहा है, मेरी और खिदमत कर रहा है। और हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनको हिदायत दे और इंशाअल्लाह आपसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला और काम लेंगे इंशाअल्लाह। आप स्टेज पे आ सकते हैं, इंशाअल्लाह मैं आपको हिंदी में तर्जुमा दूंगा कुरान मजीद का। तब तक दूसरा सवाल पूछ सकते।